तो डियर स्टूडेंट, आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि आप जो 2024 में या फिर आने वाले सत्र 2025 में परीक्षा जब देंगे हिंदी का, तो उसमें जो पेपर आएगा, question paper आपको मिलेगा, वो किस प्रकार का होगा, उसमें किस प्रकार के क्वेश्चन पूछे जाएंगे और ऐसे कौन-कौन से क्वेश्चन जो परीक्षा में बार-बार रिपीट हो रहे हैं। तो आज की इस वीडियो में इसी के बारे में आपको जानकारी मिलेगी। तो बिना देरी के वीडियो को शुरू करते हैं। आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे ba 4th semester के हिंदी के पूरे के पूरे model paper, question paper के बारे में। ये प्रीवियस ईयर का मॉडल पेपर है, अभी ये पिछले ही वर्ष का है, ठीक है। आप लोग के कमेंट भी आते हैं कि सर पिछले वर्ष का या पिछले साल का मॉडल पेपर दीजिए, देख लीजिए। और सेमेस्टर आपका फोर्थ है, वर्ष आपका 2023 है, सब्जेक्ट आपका हिंदी है और प्रश्न पत्र का नाम हिंदी अनुवाद है। तो जितने भी क्वेश्चन आएंगे वो आपके प्रश्न पत्र से जुड़े आएंगे, यानी कि हिंदी अनुवाद से जुड़े होंगे। इस बात को ध्यान रखेंगे। ये है आपका पेपर कोड। और ऐसे ही आपको टाइम भी दिया जाएगा यहाँ पर। हो सकता है आपकी यूनिवर्सिटी में 2 घंटे का समय मिले, हो सकता है 3 घंटे का मिले, हो सकता है 75 नंबर का पूर्णांक हो, ठीक है। मतलब 75 नंबर का पूर्णांक तो कंपलसरी ये सब यूनिवर्सिटी में होता है, ठीक है। और उसके बाद आपको पेपर देखने को मिले। कुछ एक बार हम आपको दिखा दे रहे हैं इसका ओवर व्यू, कुछ किस प्रकार का पेपर होगा। 3 प्रकार के क्वेश्चन ज़्यादातर परीक्षाओं में पूछे जाते हैं, अति लघुत्तरीय, लघुत्तरीय और दीर्घोत्तरीय। और इसमें आपको सबसे पहले कुछ दिशा निर्देश दिए जाएंगे, इनको आपको ज़रूर से ज़रूर पढ़ लेना है, क्योंकि इससे आपको पता चलेगा कि भैया कितने क्वेश्चन का आंसर करना है और कितने शब्दों में उसका आंसर करना है, ताकि आपको समस्याएं ना हो। ओके, तो आज की इस वीडियो में सबसे पहले हम बढ़ेंगे खंड आ की ओर। यहाँ पर आपको अति लघुत्तरीय क्वेश्चन देखने को मिलेंगे, ठीक है। दिशा निर्देश जरूर पढ़ लेना। तो पहला प्रश्न है कि अनुवाद शब्द का तात्पर्य निरूपण कीजिए, ठीक है। तो मतलब जो अनुवाद होता है उसका आपका मतलब बताना है, उसका तात्पर्य बताना और निरूपण बताना है, ठीक है। तो सिंपल सा आपको उत्तर लिखना है, 85 शब्दों में लिखना है। तो अनुवाद को इंग्लिश में क्या बोलते हैं? ट्रांसलेशन या फिर ट्रांसलेट। किसी भी एक भाषा से या फिर किसी भी लैंग्वेज से दूसरी भाषा या लैंग्वेज में कन्वर्ट करने का जो प्रोसेस होता है उसको हम अनुवाद कहते हैं। सिंपल भाषा में ऐसे आप परिभाषा लिख सकते हैं, ठीक, एकदम सिंपल भाषा। बाकी आप लोग बहुत सारे तरीके की परिभाषाएं हैं अनुवाद की और बहुत सारा इसकी, ठीक है, अर्थ हैं। आप लोग अलग-अलग भी लिख सकते हैं, लेकिन इस प्रकार लिख सकते हैं। बहुत ही पॉपुलर क्वेश्चन है। इस वीडियो में सिर्फ और सिर्फ हम आपको वो सारे क्वेश्चन बताएंगे जो परीक्षा में बार-बार रिपीट हो रहे हैं और कौन-कौन से इस बार आने के चांस हैं, ठीक है, वो काम हम आपको, अ, करेंगे आज की इस वीडियो में। तो ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, इसको ज़रूर नोट कर लीजिएगा, ठीक है। और इन सभी का उत्तर आपको डीपली कैसे तैयार करना है, मतलब कि अच्छे तरीके से, वो हम आपको बताएंगे, लेकिन नोट कर लीजिए। सबसे पहले प्रश्न ये वाला। दूसरा क्वेश्चन है कि अनुवाद तथा संस्कृत का संबंध स्पष्ट कीजिए।
इन सभी का उत्तर कहाँ पर मिलेगा, कैसे मिलेगा, उसकी भी हम आपको जानकारी दे देंगे, लेकिन उससे पहले आप जान लीजिए कौन कौन से महत्वपूर्ण प्रश्न हैं, ठीक है। अनुवाद मतलब ट्रांसलेशन और संस्कृत मतलब आप लोग कल्चर जानते ही, तो इन कोई चीज़ है मतलब अनुवाद और जो संस्कृत, इन दोनों के बीच संबंध बताना है, रिलेशन क्या है। ये क्वेश्चन पॉपुलर है, हो सकता है क्वेश्चन आ जाए अनुवाद, हो सकता आ जाए क्वेश्चन संस्कृत, तो दोनों क्वेश्चन कंपलसरी और मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। सिंपल सी बात है, फंसेंगे इस बार पक्का तय है, नोट कर लीजिए अभी के अभी। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि लिप्यांतरण क्या क्या आशय है, स्पष्ट कीजिए। ये क्वेश्चन आता है लेकिन बहुत कम देखने को मिलता है, तो आप इसको इग्नोर भी कर सकते हैं, मतलब कि 80% उम्मीद है आने की, ठीक है। तो आप पढ़ भी सकते हैं, इग्नोर भी कर सकते हैं। और अगला प्रश्न है कि हिंदी शब्द अनुवाद हेतु तो अंग्रेजी में कौन सा शब्द प्रयुक्त होता है, ठीक है। दोनों के समानार्थी होने का आधार स्पष्ट कीजिए, ये आपको बताना है। मतलब ये क्वेश्चन कह रहा है हिंदी शब्द जिसका नाम है अनुवाद, ठीक है, इसको इंग्लिश में क्या कहते हैं, तो इसको क्या कहते हैं इंग्लिश में, ट्रांसलेशन या फिर ट्रांसलेट, ठीक है। तो इसके बारे में आपको लिखना है, बहुत ही पॉपुलर क्वेश्चन है, हमेशा तो रिपीट नहीं होता लेकिन कई बार पूछा जा चुका है, तो इस बार भी उम्मीद है कि आ सकता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि अनुवाद से संस्कृत का स्वाभाविक संबंध क्यों माना जाता है। तो मैंने आपको बताया अनुवाद और संस्कृत से जुड़े क्वेश्चन पूछे जाएंगे। अनुवाद और संस्कृत से जुड़े क्वेश्चन ये है और ये देखिए ये भी है, ठीक है। तो दोनों को दोनों महत्वपूर्ण है, कोई ना कोई फंसेगा तय है, तैयार जरूर कर लीजिएगा। अगला प्रश्न है कि अनुवाद के लिए पर्यायवाची शब्द की क्या उपयोगिता है। तो ये क्वेश्चन बहुत कम आता है, आप तैयार भी कर सकते हैं, इग्नोर भी कर सकते हैं। और अगला प्रश्न है कि कार्यालय अनुवाद का क्या अभिप्राय है, समझाइए। तो ये बहुत ही पॉपुलर क्वेश्चन है। कार्यालय अनुवाद का मतलब हो गया जो ऑफिसों में या फिर जो कार्यालय होते हैं, बड़े-बड़े ऑफिस होते हैं, उसमें ट्रांसलेशन का यूज किया जाता है, यानी अनुवाद का यूज किया जाता है। जो कार्यालय होते हैं, जो दफ्तर होते हैं, ऑफिस होते हैं, उसमें क्या होता है कि बहुत सारे ऐसे एम्प्लॉय, बहुत सारे ऐसे लोग होते हैं, ऑफिसर होते हैं जिनको हिंदी नहीं आती है, ठीक है। और बहुत सारे ऐसे एम्प्लॉय, बहुत सारे ऐसे ऑफिसर होते हैं जिनको इंग्लिश नहीं आती, तो वहाँ पर एक ट्रांसलेटर रखा जाता है, व्यक्ति होता ट्रांसलेटर रखा जाता है। या फिर आपने सबसे बड़ा एग्जाम्पल तो देखा होगा, जब सदन में, जब आपने लखनऊ में देखा होगा सदन में कहीं पर जब भी जहाँ पर बहुत सारे मुख्यमंत्री, मतलब कि मुख्यमंत्री रहते हैं, ठीक है, और अपोजिट पार्टी के लोग रहते हैं, ठीक है, तो वहाँ पर वो लोग कान में एक आ, मतलब लगाए रहते हैं, ठीक है, एक तरीके से जिसको आप लोग क्या बोलते हैं, जैसे जिसको बोलते हैं आप लोग हेडफोन। मैं आपको एग्जांपल ही दिखा दे रहा हूँ तो आपको अच्छे समझ में आएगा। तो ये सदन की एक फ़ोटो है, इसमें क्या होता है कि जितने भी यहाँ पर मेंबर्स बैठे होते हैं सबके कान में एक हेडफोन के टाइप का लगा रहता है। उससे ये मतलब निकलता है कि जो जिस भाषा में सुनने में या फिर समझने में कंफर्टेबल है वो उस भाषा को सिलेक्ट करके उस भाषा में उस चीज़ को सुन सकता है और समझ सकता है। तो ये बहुत बड़ा उदाहरण है, ठीक है। और अगला प्रश्न है कि अनुवाद कला, और ये कई बार आ चुका है, इसको जरूर तैयार कर लेंगे। कला सॉरी अनुवाद कला तथा सैद्धांतिक परिचय देने वाली तीन पुस्तकों के नाम लिखिए, हम उनके लेखकों के नाम लिखिए। आता है लेकिन बहुत कम आता है, आप इग्नोर कर देंगे। और नेक्स्ट क्वेश्चन है कि किन्हीं तीन ऐसे कोश ग्रंथों का नाम लिखिए जिसमें से एक अंग्रेजी हिंदी कोश को, एक हिंदी अंग्रेजी कोश हो और एक हिंदी उर्दू कोश हो, ये सभी शब्द कोश हों। तो ये क्वेश्चन बहुत कम आता है तो आप इसे भी इग्नोर भी कर सकते हैं। कुछ क्वेश्चन कॉमन होते हैं उनको ही हम आपको बताएंगे तैयार करने के लिए, जैसे कि दस नंबर क्वेश्चन है, कॉमन क्वेश्चन है। मशीनी अनुवाद किसे कहते हैं, इसकी क्षमता पर पांच वाक्य लिखिए। ये बहुत ही पॉपुलर क्वेश्चन है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, इसको जरूर आप तैयार कर लीजिएगा, I am P, ठीक है। ओके, अब आ जाएंगे हम खंडबा की ओर, जिनको आप लोग दीर्घ उत्तरीय बोलते हैं हिंदी में। सेम टू सेम इसमें पूरी दिशा निर्देश दी गई है, कितने क्वेश्चन करना है, कितने वर्ड्स में करना है, उसके लिए कितने नंबर दिए जाएंगे, ये पूरी जानकारी यहाँ पर लिखी गई है, आपको पढ़ लेना है, उसी हिसाब से आंसर करना है, ठीक है। और पहला प्रश्न है लघु उत्तरीय का कि अनुवादक के गुण और दायित्व पर एक संतुलित आलेख लिखिए और उसको प्रस्तुत कीजिए। बहुत ही पॉपुलर क्वेश्चन है, हंड्रेड परसेंट आने वाला प्रश्न है, हर बार फंसता है, इस बार भी फंसेगा। और नेक्स्ट क्वेश्चन है कि अंग्रेजी हिंदी अनुवाद की प्रमुख समस्याएं कौन सी हैं, इसका समाधान कैसे किया जाएगा, ये भी आप सभी के लिए हंड्रेड परसेंट इंपॉर्टेंट है क्वेश्चन, कई बार आ भी, आ भी चुका है ये भी, ठीक है। अगला प्रश्न है कि अनुवाद के साधनों की जानकारी देते हुए बताइए कि इसमें से कोश ग्रंथ की उपयोगिता क्या है। ये क्वेश्चन आता है लेकिन बहुत कम आता है, तो फिफ्टी फिफ्टी वाला क्वेश्चन है, आ भी सकता है और नहीं भी आ सकता है, ठीक है। तो आपकी इच्छा तो तैयार करें, अदरवाइज इग्नोर भी कर दें। और इन सभी का उत्तर हम आपको बता रहे हैं अभी, पहले क्वेश्चन देख लीजिए, उन्हीं का उत्तर तैयार करेंगे, बाकी का नहीं करेंगे, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की पारिभाषिक शब्दावली का तात्पर्य महत्व समझाते हुए कम से कम तीन उदाहरण दीजिए। हंड्रेड परसेंट गारंटी वाला क्वेश्चन, ऐसी कोई परीक्षा आज तक छूटी नहीं है फ़ोर्थ सेमेस्टर में जिसमें क्वेश्चन ना आया हो, तो पारिभाषिक शब्दावली से जुड़ा क्वेश्चन पक्का फंसेगा, नोट कर लीजिएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि बैंकिंग क्षेत्र में अनुवाद कार्य का विस्तृत परिचय दीजिए। ये भी नाइन्टी परसेंट उम्मीद है, हमेशा नहीं फंसा है लेकिन कई ज़्यादा मतलब कि कई परीक्षाओं में फंस चुका है, लेकिन लेकिन बार बार नहीं आया, एक आध में छूटा है, इसलिए इसको हम नब्बे परसेंट बोल रहे हैं, तो इस बार भी आने की पूरी उम्मीद है इस प्रश्न की, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है कि लिप्यांतरण का आशय स्पष्ट कीजिए, इसके विकास तथा उपयोग का परिचय दीजिए। मतलब कि बहुत चांस कम रहते हैं आने के, फिफ्टी फिफ्टी वाला क्वेश्चन है, लेकिन थोड़ा पढ़ लीजिए क्योंकि लिप्यांतरण से जुड़े क्वेश्चन इस वीडियो में मतलब इस मॉडल पेपर में दो क्वेश्चन पूछे गए थे, एक अति लघु उत्तर में एक लघु उत्तर में, तो थोड़ा परिचय आपको पढ़ना बनता है, ठीक है। और अगला क्वेश्चन है कि अनुवाद का पुनरीक्षण क्यों और कैसे किया जाता है, ये भी आप सभी के लिए इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अस्सी प्रतिशत उम्मीद है कि फंसेगा भी प्रश्न, ठीक है, क्योंकि कई बार आ चुका है। उसके बाद हम आ जाएंगे हम खंड सा की ओर, यानी कि दीर्घ उत्तरीय प्रश्न की ओर। तो दीर्घ उत्तरीय प्रश्न का उत्तर देने से पहले भी आपको कुछ दिशा निर्देश यहाँ पर दी गई हैं, जिनको आपको रीड कर लेना है, कितने क्वेश्चन करना है, ठीक है, कितने शब्दों में उसका आंसर देना है, कितने नंबर आपको उसके लिए मिलेंगे, ये पूरी जानकारी यहाँ पर निर्धारित है, आपको पढ़ जरूर लेना है ताकि आपको समस्याएं ना आए, ठीक है। जिस हिसाब से बोल रहा है उस हिसाब से आंसर करें। 450 शब्द में बोल रहा है तो 450 शब्दों के करीब आंसर दे, अगर कम कह रहा है तो कम ही दे, ठीक है। इससे आपकी जो है वो टाइम मैनेजमेंट का एक पार्ट है, टाइम मैनेजमेंट आपका बना रहेगा, ठीक है। और पहला और प्रथम प्रश्न है दीर्घ उत्तरीय का कि क्या अनुवाद केवल भाषिक रूपांतरण है, क्या अनुवाद केवल भाषिक रूपांतरण है अथवा इसके कुछ अन्य पक्ष भी विश्लेषण कीजिए, मतलब कि पक्ष भी विश्लेषण कीजिए। तो ये क्वेश्चन आप सभी के लिए साठ परसेंट इंपॉर्टेंट है, आने के चांस है लेकिन बहुत कम है, ठीक है। तो आप इसे इग्नोर भी कर सकते हैं और पढ़ भी सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि अनुवाद के क्षेत्र में रोजगार की संभावना पर विस्तृत टिप्पणी लिखिए या फिर विस्तृत विमर्श दीजिए। अनुवाद के क्षेत्र में नौकरी की बहुत सारी अपॉर्चुनिटी है, बहुत सारे अवसर हैं, तो ये क्वेश्चन हंड्रेड परसेंट इंपॉर्टेंट है। ये आज तक कोई परीक्षा छूटी नहीं जिसमें क्वेश्चन ना आया हो, हमेशा फंसता है। तो ये क्वेश्चन इस बार भी गारंटी के साथ आएगा ही आएगा, विश्वास करिए। हम पिछले सालों में लगातार जो हम क्वेश्चन बोलते हैं वो क्वेश्चन आते भी हैं। छः साल का एक्सपीरियंस है और आप लोगों को मालूम है कि हम डेली क्लासेस देते हैं और हंड्रेड परसेंट तैयार करके जाइएगा इसको अगर आपकी परीक्षा है तो, ठीक है, नोट कर लीजिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि अनुवाद कार्य का सैद्धांतिक परिचय देने वाली किन्हीं दो पुस्तकों का परिचय दीजिए। आता है, बहुत कम आता है, तो फिफ्टी फिफ्टी वाला क्वेश्चन आ भी सकता है, नहीं भी आ सकता है, तो आप तैयार भी कर सकते हैं और इग्नोर भी कर सकते हैं। उसके बाद अगला प्रश्न है कि अनुवाद कला साहित्य के क्षेत्र में वैश्विक आदान प्रदान का मार्ग प्रशस्त करती हुई करती है, इसकी विस्तृत विवेचना कीजिए। तो अनुवाद कला जो है वो साहित्य के क्षेत्र में वैश्विक जो आदान प्रदान का मार्ग तो ठीक है प्रशस्त करती है और इसकी डिटेल में जानकारी दीजिए, ठीक है। तो अनुवाद कला से जुड़ा क्वेश्चन एक जरूर फंसेगा, चाहे वो कोई भी क्वेश्चन फंसे, सेम टू सेम क्वेश्चन आने की गारंटी नहीं है, लेकिन बस अनुवाद कला से जुड़ा क्वेश्चन एक आधा फंसेगा जरूर, ध्यान रखेंगे। तो इस प्रकार का मॉडल पेपर, क्वेश्चन पेपर आपको देखने को मिलेगा। कुछ इसी प्रकार आपको आपकी परीक्षा में प्रश्न देखने को मिलेंगे जब भी आपकी परीक्षा होगी। इसमें जो जो मैंने प्रश्न बताए खास करके उनको तो आपको ज़रूर से ज़रूर तैयार कर लेना है। बाकी आपके पास समय है तो इस प्रश्न, इस मॉडल पेपर में जितने भी क्वेश्चन देंगे उनका उत्तर तैयार कर सकते हैं और इन सभी प्रश्नों का उत्तर आपको कहाँ पर मिलेगा उसकी जानकारी हम आपको दे दे रहे हैं, ध्यान से सुन लीजिएगा। सिंपल सी बात है कि आपके सबके मोबाइल में गूगल है, ठीक है, इंटरनेट भी है और क्रोम भी है, तो गूगल पे जाना है, ठीक, कहाँ पर जाना है, गूगल पे जाना है, वहाँ पर टाइप कर, जैसे कोई भी क्वेश्चन का आंसर चाहिए, जैसे आपको चाहिए दस नंबर क्वेश्चन का आंसर चाहिए कि भैया मशीनी अनुवाद किसे कहते हैं हमको नहीं पता, तो आप वहाँ पर टाइप कर देंगे मशीनी अनुवाद, ठीक है, किसे कहते हैं। जैसे आप डालेंगे आपकी समस्त विभिन्न प्रकार के आंसर आ जाएंगे, जो आपको इजी, जो आपको आसान लगे उसको तैयार कर लीजिएगा, पढ़ लीजिएगा, उसके बाद इसके उसका स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा ताकि आप बाद में भी उस प्रश्न का उत्तर पढ़ सकें। इसी तरह सारे प्रश्न का उत्तर उस पर मतलब कि सर्च कर सकते हैं और पढ़ के स्क्रीनशॉट ले सकते हैं, बाद में पढ़ाई कर सकते हैं। अगर बुक है तो उसमें से देख लीजिए इन सभी का उत्तर, सीरीज है तो उसमें से देख लीजिए, क्वेश्चन बैंक है तो उसमें से देख लीजिए, नहीं है तो इंटरनेट गूगल तो है ही, वहाँ से देख लीजिए। बाकी फिर हम आपकी हेल्प करते रहेंगे, एग्जाम की तैयारी कराते रहेंगे। और आपका अपना ही चैनल success2u है तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा। मिलते हैं एक और नई वीडियो में। जय हिंद।